इस वीडियो क्लास को बीच में बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि आज मैं आपको वीलुकअप फ़ंक्शन का प्रयोग करके रिपीटेड वैल्यू को कैसे लुकअप किया जाता है आज की क्लास में सिखाऊँगा। मेरे पास यहाँ पर स्टूडेंट का एक रिकॉर्ड है। यहाँ पर एक ही नाम से कई स्टूडेंट इस डाटाबेस के अंदर हैं। मुझे क्या करना है, वीलुकअप फ़ंक्शन का प्रयोग करके जैसे ही मैं उस स्टूडेंट का नेम यहाँ पर टाइप करता हूँ, वो सारा रिकॉर्ड यहाँ पर मुझे लुकअप होके मिल जाए सभी स्टूडेंट का, और यहाँ पर वो काउंट भी हो जाए कि एक ही नाम से इस डाटाबेस के अंदर कितने स्टूडेंट हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर इस स्टूडेंट के नेम को करता हूँ चेंज। मैंने यहाँ पे राइट किया सोनू और मैं एंटर की जैसे ही प्रेस करूँगा आप देखेंगे आपके रिकॉर्ड के अंदर दोनों सोनू का रिकॉर्ड लुकअप होके यहाँ पे आ गया है और यहाँ पर काउंटिंग भी हो चुकी है। यहाँ पर इस लिस्ट के अंदर दो सोनू हैं जो यहाँ पर रिकॉर्ड में मिले हैं और दोनों का रिकॉर्ड, पहला सोनू और सेकंड सोनू का जो रिकॉर्ड है वो यहाँ पर निकल के आ गया है। मैं आपको नई टेबल पर लेके चलता हूँ और सारे स्टेप मैं आपको इसमें बताऊंगा। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर एक हेल्पर कॉलम यहाँ पे मैं इंसर्ट करूँगा अपने लेफ्ट हैंड साइड में नेम से पहले इक्वल फंक्शन इंसर्ट करेंगे हम count if. Count if function text को काउंट करने के लिए काम करता है। रेंज के अंदर आपको क्या करना है, आप सेलेक्ट करेंगे योगेश को और शिफ्ट के साथ आप कॉलन प्रेस करेंगे ताकि दोबारा से यही सेल यहाँ पे सेलेक्ट हो जाए। उसके बाद कॉमा, क्राइटेरिया में फिर से मैं क्या करता हूँ, इसी सेल को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और ब्रैकेट को करूँगा क्लोज और एंटर। आप देखेंगे यहाँ पर आपको वन आपको दिखाई देगा। जो मैंने अभी फॉर्मूला अप्लाई किया है इसको मैं नीचे ड्रैग कर देता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर आपको वन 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 आपको दिखाई देगा। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर दोस्तों इस फॉर्मूले को मैं एडिट करूँगा। यहाँ पर देखिए योगेश और योगेश, यहाँ पर तो वो चेंज नहीं हुआ नंबर, यानी कि ये यहाँ पर सेकंड आना चाहिए था, जबकि यहाँ पर ही वन दिखाई दे रहा है। मैं दोबारा से इस फॉर्मूले को माउस की लेफ्ट बटन को डबल क्लिक करके इसको एडिट करूँगा और पहला वाला जो सी फाइव है रेंज के अंदर, इसको मैं फंक्शन की एफ फोर का प्रयोग करके इसको यहाँ से लॉक करूँगा और एंटर की प्रेस करूँगा। फिर से मैं इस फार्मूले को नीचे ड्रैग कर देता हूँ।
तो आप देखेंगे यहाँ पर जो आपका सीरियल नंबर है वो चेंज हो चुका है। आप देखेंगे फर्स्ट एंड सेकंड नंबर यहाँ पे आपको दिखाई देगा, यानी सेकंड योगेश इस लिस्ट में यहाँ पर मिल गया है। और इसको हम आसान बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एम परसेंट का यूज करके मैं इसे नेम को यहाँ पर जोड़ देता हूँ। इक्वल सिंबल से पहले हम आएंगे और यहाँ पर मैं इस नेम को एक बार फिर से सेलेक्ट करूँगा। शिफ्ट के साथ हम एम परसेंट, आप जो भी यहाँ पे सिंबल या टेक्स्ट यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए शिफ्ट के साथ डबल कोटेशन, शिफ्ट के साथ कॉलन और माइनस मुझे यहाँ पे प्रेस करूँगा और इसको दोबारा से सेमी कॉलन से मैं क्लोज करूँगा और जोड़ने के लिए काउंट फंक्शन के साथ इस नेम को यहाँ पे दोबारा से मैं शिफ्ट के साथ एम परसेंट सिंबल को इंसर्ट कराएंगे और एंटर की। अब देखिए दोस्तों, ये काम मेरा और भी आसान हो गया है समझना कि यहाँ पे स्टूडेंट एक ही नाम से कितने। मैं इस फार्मूले को दोबारा से नीचे ड्रैग कर देता हूँ तो आप देखेंगे Amit one, Amit two and Amit three. यहाँ पे एक ही नाम से आपके इस रिकॉर्ड के अंदर तीन स्टूडेंट हैं। तो ये विधि सबसे पहले आपको प्रयोग करनी है, ये पहला स्टेप है। उसके बाद मैं चाहता हूँ यहाँ पर जब भी मैं अमित का नेम यहाँ पे इस सेल में एंटर करूँ तो यहाँ पे मुझे वो काउंटिंग होकर उसका टोटल मिल जाए कि यहाँ पर कितने एक नाम के यहाँ पे स्टूडेंट हैं। उसके लिए मैं फिर से यहाँ पे काउंटिव फंक्शन का प्रयोग करूँगा। रेंज के अंदर इस बार मैं क्या करूँगा, नेम की रेंज में सारे के सारे जो नेम है स्टूडेंट के उसको हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, कॉमा यहाँ पर जो आपकी क्राइटेरिया है, क्राइटेरिया के अंदर मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा। सेल के अंदर जो हमारा नेम है वो नेम आपको दिखाई नहीं दे रहा है। एक बार मैं एस्केप करके इस फार्मूले को यहाँ से हटा देता हूँ। यहाँ पर मैं नेम को पहले से मैं टाइप कर लेता हूँ इस सेल के अंदर अमित, और यहाँ पे मैं फार्मूले को अप्लाई करूँगा इक्वल काउंटिव रेंज के अंदर आप सेलेक्ट करेंगे नेम के इस वाले कॉलम को, कॉमा क्राइटेरिया में आप सेलेक्ट करेंगे स्टूडेंट का नेम और एंटर की। आप देखेंगे यहाँ पर एक नाम के तीन स्टूडेंट हैं। उसके बाद जो मैं फ़ंक्शन यहाँ पे अप्लाई करने वाला हूँ, अगला जो स्टेप है वो भी आप ध्यान से देखिए। अब दोस्तों मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो सीरियल नंबर है एक से लेके तीन स्टूडेंट का ऑटोमेटिकली यहाँ पे जनरेट होकर आ जाए, उसके लिए हम इफ़ फ़ंक्शन का यहाँ पे प्रयोग करेंगे। इक्वल इफ़ लॉजिकल टेक्स्ट के अंदर मैं सेलेक्ट करूँगा ऊपर वाले सीरियल नंबर वन को। ये आपको पहले से मैनुअली यहाँ पे इस सेल में टाइप कर लेना है वन, इसमें प्लस करेंगे वन को। अगर इसमें प्लस वन करने पर शिफ्ट के साथ ग्रेटर देन, अगर ये वाले ऊपर वाले सेल में एक प्लस करने पर अगर ये इस नंबर से ज़्यादा होता है कॉमा, तो उस जगह को ब्लैंक छोड़ दिया जाए तो शिफ्ट के साथ आप डबल कोटेशन यहाँ पे प्रेस करेंगे कॉमा। अगर नंबर ऊपर वाले नंबर से छोटा है तो उसमें एक प्लस कर दिया जाए, तो यहाँ से मैं दोबारा से इस सीरियल नंबर को करूँगा सेलेक्ट और इसमें मैं प्लस करूँगा वन, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। आप देखेंगे यहाँ पर सेकंड नंबर जनरेट हो चुका है और मैं इसको फार्मूले को नीचे ड्रैग कर देता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर आपको हैज़ हैज़ आपको दिखाई देंगे। अभी देखिए यहाँ पर तो तीन हैं अमित नाम के स्टूडेंट, जबकि यहाँ पर दूसरा ही नंबर जनरेट हुआ है। उसके लिए मैं इसको क्या करूँगा, जो मेरा नेम है यहाँ पे जो सीरियल नंबर है उसको मैं यहाँ पे करूँगा लॉक। शिफ्ट के साथ हम यहाँ पे एक डॉलर प्रेस करेंगे और मैं एंटर की फिर से प्रेस कर देता हूँ और फिर से मैं यहाँ पे इस फॉर्मूले को करूँगा नीचे ड्रैग। इस फार्मूले को हम यहाँ से नीचे ड्रैग कर देंगे। आप देखेंगे यहाँ पर अभी भी जो नंबर है वो जनरेट नहीं हुआ है, तीसरा सीरियल नंबर। इसको हम एक बार टेस्ट करते हैं फंक्शन की F2 का प्रयोग करके। अब देखिए दोस्तों यहाँ से जो ये सेल है नीचे खिसक गया है, जो थ्री था वो यहाँ पे खिसक रहा है। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा, अपने सेल को दोबारा से एडिट करूँगा और यहाँ पे फिर से शिफ्ट के साथ एन के आगे एक डॉलर और प्रेस कर दूँगा और एंटर की मैं प्रेस करता हूँ और दोबारा से फिर से मैं इस फार्मूले को नीचे ड्रैग कर देता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे जो तीसरा सीरियल नंबर है वो ऑटोमेटिकली जनरेट हो गया है, क्योंकि इस रिकॉर्ड के अंदर केवल तीन ही अमित नाम के स्टूडेंट हैं जो कि मैंने यहाँ पर पहले से वो निकाले हुए हैं। इसके अकॉर्डिंग ही ऑटोमेटिक ये सीरियल नंबर यहाँ पे जनरेट होगा। बहुत ही कमाल की वीडियो होने वाली है दोस्तों, पूरा वीडियो जरूर देखते रहें, बीच में बिल्कुल भी स्किप ना करें। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको एरर दिखाई देगा। अब मैं इस एरर को यहाँ से हटाना चाहता हूँ।
हम क्या करेंगे, इफ़ फार्मूले को डबल क्लिक करके इसे हम एडिट मोड में लाएंगे और इक्वल से पहले मैं एक फंक्शन का प्रयोग करूंगा इफ़ एरर। इफ़ एरर के अंदर मैं अभी जो मैंने इफ़ फंक्शन अप्लाई किया है वैल्यू के अंदर मैं उस पूरे फंक्शन को यहाँ पे ले लूँगा और कॉमा वैल्यू इफ़ एरर, यदि यहाँ पे कोई भी एरर जनरेट होता है तो उसके लिए यहाँ पे ब्लैंक छोड़ दिया जाए तो शिफ्ट के साथ आप डबल कोटेशन प्रेस करेंगे और एंड में एंटर की करता हूँ प्रेस और दोबारा से इस फार्मूले को मैं फिर से नीचे ड्रैग करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको जो हैज़ वैल्यू दिखाई दे रही थी अब यहाँ से वो एरर हट चुका है। तो दोस्तों अब मैं वीलुकअप फंक्शन का करूंगा प्रयोग और आप देखेंगे जैसे ही आप यहाँ पे स्टूडेंट का नेम यहाँ पे एंटर करेंगे तो आप देखेंगे आपके एक ही नेम से जितने भी स्टूडेंट होंगे उन सभी का रिकॉर्ड सीरियल वाइज यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। इक्वल वीलुकअप, लुकअप वैल्यू में हमें सबसे पहले सेलेक्ट करना है नेम को, उसके बाद शिफ्ट के साथ एम परसेंट, शिफ्ट के साथ डबल कोटेशन, शिफ्ट के साथ सेमीकोलन और माइनस में प्रेस करूंगा और शिफ्ट से इसको कर दूंगा क्लोज और शिफ्ट के साथ हम एम परसेंट दोबारा लगाएंगे। अब लुकअप वैल्यू में क्योंकि मेरा सीरियल नंबर यहाँ पे दिया हुआ है तो यहाँ पे हम इस वन को करेंगे सिलेक्ट कॉमा, अब ये मेरा लुकअप वैल्यू यहाँ पे आ चुकी है। टेबल एरे में हम कंप्लीट टेबल को करेंगे सेलेक्ट, उसके बाद कॉमा, कॉलम इंडेक्स में मैं यहाँ पे यूज करूँगा कॉलम्स फंक्शन का। एरे में मैं यहाँ से कोई भी दो टेबल के ऊपर से दो ब्लैंक कॉलम को करूँगा सेलेक्ट, ब्रैकेट करेंगे क्लोज, कॉमा जीरो और एंटर। जैसे ही मैं एंटर की प्रेस करता हूँ आप देखेंगे यहाँ पे पहला जो अमित है वो यहाँ पे आ चुका है। अब मैं इस फार्मूले को आगे भी ड्रैग करना चाहता हूँ, मुझे इसका जो टेबल का अन्य रिकॉर्ड है वो भी मुझे चाहिए तो वो यहाँ पर नहीं आया है और इस फार्मूले को मैं नीचे भी ड्रैग कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे ही मैं यहाँ पे नेम को करूँगा चेंज तो यहाँ पर देखिए दो सोनू हैं जिनका रिकॉर्ड यहाँ पे जनरेट हुआ है। अभी मैं पहले इस समस्या को सॉल्व करता हूँ। मैं अमित पर क्लिक करूँगा और आपको क्या करना है, ये वाला जो सीरियल नंबर है ये ऑटोमेटिक चेंज होगा, नीचे आएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम जो हमारा सीरियल नंबर है इसको हम आगे शिफ्ट के साथ एक डॉलर लगा के इसको लॉक कर देंगे और टेबल एरे में कंप्लीट जो टेबल एरे है उसको हम एफ फोर फंक्शन की से करेंगे लॉक। और इसी प्रकार से जो एम टू है, जो मेरा नेम है, इसको मैं यहीं की यहीं फिक्स कर दूंगा। दोनों तरफ हम डॉलर अप्लाई कर देंगे एफ फोर फंक्शन की का प्रयोग करके।
और कॉलम्स फ़ंक्शन के अंदर आपको बी वन से पहले शिफ्ट के साथ एक डॉलर अप्लाई करेंगे और एंटर। मैं जैसे ही इस रिकॉर्ड को आगे ड्रैग करता हूँ तो आप देखेंगे उसका जो अन्य रिकॉर्ड है वो भी निकल के यहाँ पे आ गया है। और मैं नीचे इस फार्मूले को कर देता हूँ ड्रैग, तो आप देखेंगे यहाँ पर जो उसका रिकॉर्ड है, तीनों अमित का रिकॉर्ड एक बार में यहाँ पर लुकअप होके आ चुका है। यहाँ पर अभी भी एन आपको दिखाई दे रहा है, तो उसके लिए फिर से मैं यहाँ पे इफ़ एरर फ़ंक्शन का करूँगा प्रयोग। इफ़ एरर, इफ़ एरर के अंदर यानी वैल्यू के अंदर हम पूरे वीलुकअप फ़ंक्शन को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, कॉमा वैल्यू यदि यहाँ पे एरर आता है तो कॉमा लगा के आप डबल सेमी कोलन यहाँ पे टाइप कर देंगे और ब्रैकेट क्लोज और एंटर। अब मैं फिर से इस फार्मूले को आगे करता हूँ ड्रैग, फिर से मैं इसको नीचे ड्रैग करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे जो पहले आपको एन ए दिखाई दे रहा था अब वो आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगा। अब मैं यहाँ से इस स्टूडेंट के नेम को चेंज करूँगा तो अगला जो रिकॉर्ड है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे काउंट हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया सुमित, आप देखेंगे यहाँ पे सुमित दो स्टूडेंट हैं इस रिकॉर्ड के अंदर, दोनों का रिकॉर्ड जो है यहाँ पे निकल के आ चुका है, पहला सुमित और सेकंड सुमित का। अब मैं चाहता हूँ कि जैसे ही मैं यहाँ पे उनका नेम एंटर करूँ तो इस यहाँ पर इस सीट के अंदर उनका रिकॉर्ड जो है हाईलाइट भी हो जाए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मैं इस रेंज को कर लूँगा यहाँ से सेलेक्ट। उसके लिए आपको आना है कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे, आप आएंगे न्यू रूल्स पर और लास्ट में आपको दिखाई देगा use a formula to determine which cell to format पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप आएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, मैं सबसे पहले इस नेम को यहाँ पर कर लेता हूँ सेलेक्ट, फिर दोबारा से हम इक्वल की प्रेस करेंगे और इस रेंज से हम इस फर्स्ट वाले नेम को भी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से मैं एक डॉलर को हटाऊंगा तो उसके लिए मैं फंक्शन की डायरेक्ट एफ फोर का प्रयोग करूँगा। इसको आपको प्रेस करना है वन टू, आपको टू टाइम प्रेस करना है, जो आगे का डॉलर है रो वाला वो आपका यहाँ से हट जाएगा। अब मैं आऊँगा फॉर्मेट ऑप्शन पे, फॉर्मेट ऑप्शन पे आने के बाद आपको आना है फिल पे। फिल पे आप यहाँ से जो भी कलर आप देना चाहें आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ से येलो कलर को कर लेता हूँ सिलेक्ट, ओके पर मैं करूँगा क्लिक और मैं करूँगा ओके पर क्लिक। आप देखेंगे जो भी आपके यहाँ पे एक नाम से दो स्टूडेंट हैं उनका रिकॉर्ड यहाँ पे हाईलाइट भी हो रहा है। मैं यहाँ पे फिर से स्टूडेंट के नेम को करता हूँ चेंज। मैंने यहाँ पे योगेश का रिकॉर्ड मुझे यहाँ पे निकालना है तो आप देखेंगे योगेश का रिकॉर्ड यहाँ पे हाईलाइट हो गया है और उसका जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है आपके रिकॉर्ड से निकल कर यहाँ पे आ चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप वीलुकअप फंक्शन का प्रयोग करके रिपीट वैल्यू को आसानी से लुकअप कर सकते हैं। यह क्वेश्चन कई बार इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है। Thanks for watching my YouTube channel.